दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने जूनियर एसोसिएट्स यानी कि क्लर्क के लिए वैकेंसी को रिलीज़ कर दिया है। इसके ऑनलाइन फॉर्म 7 सितंबर से शुरू हो चुके हैं, लास्ट डेट 27 सितंबर है। यहाँ पे साफ साफ क्लियरली मेंशन्ड है, आप किसी एक शहर से ही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और जिस शहर से अप्लाई कर रहे हैं ध्यान दीजिएगा वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। अगर नहीं आती है तो उसके लिए एक और टेस्ट होगा। दोस्तों, इसका प्रीलिम्स एग्जाम नवंबर 2022 में और मेन एग्जामिनेशन दिसंबर या फिर जनवरी 2023 में होना है। ये देखिए स्टेट वाइज यहाँ पर वैकेंसी निकली हुई है, किस सर्कल के अंदर कौन कौन से स्टेट आते हैं और उसकी देखिए लोकल लैंग्वेज भी लिखी हुई है। जैसे गुजरात के लिए गुजराती है, ठीक उस तरह हर शहर के लिए आप देख सकते हैं। ये शहर वाइज वैकेंसी है। दोस्तों, बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, कौन कौन इस फॉर्म को भर सकता है। सबसे पहले एज लिमिट की बात करूं, 1 अगस्त 2022 को आपकी एज काउंट होगी। 20 साल से कम की एज ना हो और 28 साल से ज़्यादा की एज ना हो। लेकिन अगर आप ओबीसी हैं तो 3 साल की छूट मिलेगी, यानी इकतीस साल मैक्सिमम होनी चाहिए। एस सी एस टी तो 5 साल की छूट मिलेगी, यानी कि 33 साल मैक्सिमम एज होनी चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर साफ साफ मेंशन है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो सिंपल ग्रेजुएशन होना चाहिए आपके पास। ग्रेजुएशन का रिजल्ट 30 नवंबर या उससे पहले डिक्लेयर हो जाना चाहिए। अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं और रिजल्ट आपका 30 नवंबर के बाद डिक्लेयर होगा तो आप इस फॉर्म का अप्लाई नहीं कर सकते। दोस्तों, फॉर्म फीस की बात करूँ तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए साढ़े सात सौ रुपये और एस सी एस टी वालों को कोई फीस नहीं भरनी। चलिए बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, कैसे होगा। प्रीलिम्स एग्जाम और उसके बाद मेन एग्जामिनेशन होगा। प्रीलिम एग्जाम में क्या क्या सब्जेक्ट आने वाले? 3 सब्जेक्ट आएंगे, इंग्लिश, न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग एबिलिटी। देखिए 20-20 मिनट के लिए होंगे, टोटल 100 क्वेश्चन, 1 घंटे का पेपर होगा और ये क्वालिफाइंग होगा, इसके मार्क्स काउंट नहीं होंगे। इसके बाद मेन एग्जामिनेशन होगा, ये देखिए यहाँ पे 4 सब्जेक्ट्स होंगे, इसके ही मार्क्स मेरिट के लिए काउंट होंगे और सभी में नेगेटिव मार्किंग होगी, ध्यान रखिएगा। दोस्तों, एक बात और, मेन एग्जामिनेशन के बाद आप जिस शहर से भर रहे हैं वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। ये देखिए यहाँ पे लिस्ट में लिखा हुआ है लोकल लैंग्वेज क्या क्या होगी। सॉरी, ये तो मीडियम ऑफ एग्जाम है, ऊपर ही मैंने बता दिया था। अगर कैसे चेक करेंगे, 10th और 12th की मार्कशीट, 10th या 12th में वो लोकल लैंग्वेज का सब्जेक्ट आपके अंदर होना चाहिए। अगर 10th और 12th में आपकी मार्कशीट में वो लोकल लैंग्वेज का सब्जेक्ट नहीं है तो फिर आपको तीसरा टेस्ट भी देना पड़ेगा, उस लोकल लैंग्वेज को पास करना होगा, तभी आपकी यहाँ पर ज्वाइनिंग होगी। कोई डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन में लिखिए। ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। Thank you.